हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर आपके साथ हाजिर हूँ अपने एक नए टॉपिक के साथ। जितना भी मेरा पुराना वीडियो था आप सबका बहुत सारा प्यार मिला। जिन्होंने भी मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और जो भी मैं टॉपिक लेके आता हूँ कुछ ना कुछ उसमें नया होता है, तो प्लीज़ सभी टॉपिक पे आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें, या जिस टॉपिक पे आप चाहते हैं कि इस पे कोई वीडियो बनाया जाए तो प्लीज़ कमेंट करें, ताकि मैं उस पर आपके लिए नया नया टॉपिक बना के लेके आऊँ। इस बार का जो टॉपिक है, मुझे कॉल आया कि सर प्लीज़ इस पे Excavation पे एक वीडियो बनाइए। तो इस बार का जो मेरा टॉपिक है वो है Excavation, Excavation SAFETY के बारे में। ठीक है, इस बार का जो टॉपिक है वो Excavation के बारे में टॉपिक है। तो Excavation में हमें करना क्या है, इसको Excavation में हम थोड़ा कुछ भागों में बांटेंगे कि types of excavation, type of type of excavation, hazard, hazards, okay. इसके बाद हम देखेंगे कि उसका प्रिकॉशन कैसे किया जाता है एंड किस शेप में किया जाता है Excavation. तो Excavation का सबसे पहला हम देखेंगे तो आता है Digging, दूसरा है Trenching, ठीक, उसके बाद Excavation. ठीक है, अब पहले हम बात करते हैं Digging. किसी भी जगह जहां नैरो रहता है वहां पे जब हम मैनुअली खुदाई करते हैं, जब हम मैनुअली खुदाई करते हैं उसे बोला जाता है Digging. जब आदमी के द्वारा किसी फावड़े या किसी चीज़ से जो कोई हैंड टूल से उसका खुदाई की जाती है उसे बोला जाता है Digging. ठीक है, तो मैनुअली जो भी हम खुदाई करते हैं उसे हम बोलते हैं Digging. ओके, इसके बाद आता है Trenching. Trenching Trenching का सिंपल सा चीज है, जब गड्ढा ज़्यादा हो और उसका चौड़ाई कम हो, जब डेप्थ ज़्यादा हो और विड्थ कम हो, जब आपका डेप्थ ज़्यादा हो, ठीक है, और विड्थ कम हो, डेप्थ आपका ज़्यादा हो और विड्थ कम हो, उसे हम Trenching बोलते हैं। ठीक है, जहां पे आपका, जहां गड्ढा कर रहे हैं, गड्ढे का गहराई ज़्यादा हो और उसका चौड़ाई कम हो, उसे हम Trenching बोलते हैं। ठीक है, और उसके बाद जिसका कोई ये नहीं है, जब कोई भी मैकेनिकली हम खुदाई करते हैं उसे हम बोलते हैं Excavation. ठीक है, उसका हम बोलते हैं Excavation. जब हम कोई मैकेनिकली खुदाई करते हैं उसको हम बोलते हैं Excavation. अब इसमें Excavation में हमें EXCAVATION SAFETY का कैसे ध्यान रखना है, EXCAVATION SAFETY का कैसे हमें ध्यान रखना है, तो सबसे पहले हमें इसमें प्रोएक्टिव, प्रोएक्टिव कुछ मेजर्स लेने होते हैं। Excavation जब करने जाते हैं तो इसमें हमें क्या होता है, पहले प्रोएक्टिव मेजर्स लेने पड़ते हैं। प्रोएक्टिव मतलब पहले Excavation करने से पहले हम कुछ मेजर लेते हैं, उसे हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड जो भी यूटिलिटीज होता है उसका पहले हम डेटा निकालते हैं, उसका हम लोकेट करते हैं केबल लोकेटर से या ग्राम पंचायत से या जो भी अथॉरिटी होता है, अंडरग्राउंड जो भी यूटिलिटीज रहते हैं उस सारे अंडरग्राउंड यूटिलिटीज, यूटिलिटीज का हम पहले पता लगाते हैं कि किधर जो जिधर से हम जा रहे हैं उधर क्या हो रहा है, कौन कौन सा लाइन, कौन कौन सा sewer line, gas line, pipe line, जो भी लाइन गया हो उसको हम अंडरग्राउंड यूटिलिटीज बोलते हैं। ओके, उसके बाद वो किस टाइप का है, टाइप ऑफ सॉइल, मिट्टी जो खुदाई कर रहे हैं वो मिट्टी का कैसा है, हार्ड है, सॉफ्ट है, मडी है, कैसा है, वो हम देखते हैं Excavation करने के टाइप पे कि टाइप ऑफ सॉइल कैसा है। ठीक है, टाइप ऑफ सॉइल कैसा है, मिट्टी का हार्डनेस कैसा है। उसके बाद हम वहां का हिस्ट्री देखते हैं, हिस्ट्री देखते हैं कि वहां पे पहले जब Excavation किया गया था तो कैसे हुआ। ओके, फिर जब हम उसमें कटिंग करने जाते हैं, फेज, जब हम फेज करने करते हैं तो वहां तीन टाइप का होता है। ठीक है, सोरिंग, स्लोपिंग एंड बेंचिंग।
स्लोपी सोरिंग मतलब जब हम खड़ा खड़ा ये मिट्टी है और खड़ा खुदाई करते हैं उसे हम बोलते हैं सोरिंग। ठीक है, जब हम खड़ा खुदाई करते हैं, 90 डिग्री में खुदाई करते हैं, उसे हम बोलते हैं सोरिंग। लेकिन यही जब हम भी आकार का कट, भी आकार का कटिंग करते हैं, ये भी आकार का जब कटिंग करते हैं उसे बोलते हैं स्लोपिंग। ठीक है, इसके बाद आता है बेंचिंग या स्टेप नुमा। ठीक है, जब स्टेप नुमा खुदाई करते हैं उसे हम बोलते हैं बेंचिंग। ठीक है, या स्टेप कट भी कोई बोलता है, इसे कोई स्टेप कट भी बोलता है। तो ये तीन तरह के टेक्निक्स हैं खुदाई करने के लिए। अब इसमें हेजार्ड क्या-क्या हो, हो सकते हैं और उसका प्रिकॉशन कैसे कैसे लेना है। तो इसमें हेजार्ड होते हैं कोलैप्स, ठीक है, इसका कोलैप्स हो सकता है, अंडरग्राउंड यूटिलिटीज होता है उसे इलेक्ट्रिकल शॉक हो सकता है, अंडरग्राउंड यूटिलिटीज कटिंग हो सकता है, कोई गैस रिसाव हो सकता है, क्योंकि ब्रिटिश स्टैंडर्ड के अनुसार 1.2 मीटर जब जाता है तो उसे हम कन्फाइंड स्पेस, कन्फाइंड स्पेस घोषित कर देते हैं। कन्फाइंड स्पेस 1.2 मीटर पे कन्फाइंड स्पेस घोषित कर देते हैं। तो उसमें गैस का रिसाव या कोई टॉक्सिक पदार्थ ये हो सकता है। अब मान लीजिए उसमें वाइब्रेशन होगा, कोलैप्स हो सकता है, आदमी गिर सकता है, या बहुत सारी चीज़ें उसमें आ सकते हैं। अब हमको प्रोएक्टिव तो जो, जो था हम ले लिया, अब हमको इसको प्रिकॉशन लेना है। प्रिकॉशन में क्या है, हमारा जो भी प्रोसीजर है उसको फॉलो करना है। जैसे हमको पीटी, पीटीडब्ल्यू फॉलो करना है, ट्रेंड पर्सनल होना चाहिए, ठीक है, जितने भी इक्विपमेंट हों वो पूरा चेक होना चाहिए, मिट्टी के हार्डनेस के अनुसार उसको हम कितना टू फीट, टू फीट उसको दूर रखना है, ठीक है। इसमें एक सबसे थंब रूल है, जब हम कहीं खुदाई करते हैं और जहां ज़्यादा कोलैप्स होने का चांस, हर 15 मीटर पे, एवरी 15 मीटर पे हमको एक लैडर उनको देना है। अगर थोड़ा सा अच्छा है तो ये 30 मीटर होता है, तो ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है Excavation में, ठीक है, कि इसको कैसे हम करेंगे। इसमें एक और सा है, जब Excavation, बिफोर Excavation हम क्या करते हैं, पिट, क्रॉस पिट मारते हैं। जहां से मान लीजिए लाइन जा रहा है या जिसके अंदर खुदाई करना है, तो हम यहाँ पे कुछ दूरी पे क्रॉस पिट मारते हैं ताकि हमें पता चल सके कि कोई अंडरग्राउंड यूटिलिटीज है या नहीं है। ओके, क्रॉस पिट मारते हैं ताकि ये पता चल सके। और जब हम कहीं मैनुअली खुदाई कर रहे हैं या कोई लाइन जा रहा है, यहाँ से कोई लाइन जा रहा है और खुदाई कर रहे हैं, तो एज पर ओसा स्टैंडर्ड 3 मीटर हम कोई भी मैकेनिकली, ये कितना है, 3 मीटर इसका डिस्टेंस होना चाहिए, 1.5 मीटर इधर 1.5 मीटर उधर, कि कोई भी मैकेनिकली हमारा Excavation नहीं होना चाहिए एज फॉर ओसा स्टैंडर्ड। यहाँ पे कोई भी मैकेनिकली नहीं होना चाहिए। उसमें हम मैनुअली Digging करते हैं, और मैनुअली जब Digging करते हैं तो दो आदमी, एक यहाँ है एक यहाँ है, तो दोनों का फेस एक साइड होना चाहिए, दोनों का फेस एक साइड होना चाहिए ताकि वो एक दूसरे को देख सकें। Thank you दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें एंड कमेंट करें। Thank you very much.